आज मैं बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ आया हूँ और वह कैट से रिलेटिड है बट प्लीज सब्सक्राइब टॉर चैनल ताकि आपको लेटिस्ट वीडियो मिलती रहे मैं बात कर रहा हूँ कैट्स की सबसे ज़्यादा कॉमनली नून ब्रीड पर्शियन के बारे में लेकिन सारी लाउंग कोटेट कैट्स जिनका कलर वाइट हो वो पर्शियन्स नहीं होती बहुत सारे लोग एंगोरा कैट्स को भी पर्शियन ही बोलते हैं और वो इन दोनों ब्रीड्स का फरक नहीं जानते तो चलें आज जानने की कोशिश करते हैं फरेंट्स पर्शियन कैट्स इसे लॉंग हीर्ट कैट जिसका ओरिजिन पर्शिया या मौडरन डे इरान से हुआ और उसे शिराजी कैट भी कहा जाता है इस कैन सिस्टर्स इरान से 1620 में इटली लाए गए फिर सेलेक्टिव ब्रीडिंग से इसे डेवलॉप किया गया और लेट 19 सेंचरी में इसे इस्टेंडराइस किया गया इसके सबसे इंपॉर्टन फीचर्स में फ्लैट फेस और राउंड बिग आईस शामिल है जो इसे सारी दूसरी ब्रीड से डिफरेंशियेट करती है जबके एंगोरा कैट्स भी लॉंग फर ब्रीड है और उनका ओरिजिन तर्की के रीजिन एंगोरा से है जिसको आज एंकारा के नाम से जाना जाता है और तब ही इस कैट का नाम एंगोरा कैट्स है ये कैट्स फ्रांस और रशिया में 16th सेंचरी में इंपोर्ट की गई लेकिन कुछ सोर्सेस ये भी कहते हैं कि यॉरप में 14 सेंचरी में अपेर हुई जब क्रूसेट्स चल लहे थे ये भी पॉसिबल है कि आज की लॉंग कोट पर्शियन्स प्योर ना हो लेकिन ये जरूर है कि लॉंग हेर कैट्स के जो ट्रेट्स है यह आप ये कहलें कि ये कैट्स अपने ट्रेट के लहाज से या तो ज़्यादा अंगोरा से मिलती है या ज़्यादा पर्शियन्स से मिलती है लेकिन major differences कुछ ही last decades में evolve हुए जब punch face या flat face या packy face Persian cats evolve हुई वरना उस से पहले Persian और Angora में कोई इतना खास difference नहीं था दोस्तों चलें Angora और Persian cats के जो traits हैं हम उनको compare करते हैं So starting with the face, Persians have short face और flat face Nose भी short होती है और head round होता है जबकि Angora का face और nose थोड़े longer होते हैं और muzzle भी थोड़े long होता है और face wedge shaped होता है Persian की eyes round होती है और nose से थोड़े दूर दूर होती है जबकि Angora की eyes element shaped होती हैं और slightly upward होती है Persian के ears low होते हैं थोड़े down होते हैं जबके एंगोरा के ears erect होते हैं और उन दोनों के दरम्यान जो distance है वो भी काफी कम होता है Persian cats का face round होता है और side के जो hairs होते हैं वो काफी ज़्यादा होते हैं जबके एंगोरा के cats का face है वो triangular होता है और थोड़ा सा नीचे से pointed सा होता है और काफी delicate होता है और जो side के far होते हैं वो soft होते हैं और थोड़े से short होते हैं दोस्तों, body के features की बात की जाए तो angora are taller and slender than person cats वो बहुत heavy नहीं होती हैं जबके moderately muscled होती हैं जबके persons are with stronger body और उनकी legs shorter होती हैं और ज्यादा stronger होती हैं उनके paws round होते हैं और उनकी body जदा muscular होती है अंगोरा का fur dance होता है लेकिन person का fur angora से भी जदा dance होता है अंगोरा की tail body के हिसाब से जदा fur होती है जबकि person की tail है वो body की तरह evenly furd होती है और person की tail angora के मुकाबले में थोड़ी जदा long होती है गोरा का classical color white ही है और white के बहुत सारे different shades आपको देखने में मिल सकते हैं मतलब cream color भी आपको देखने में मिल सकता है slightly yellowish white भी जिसको हम cream white कहते हैं वो भी देखने को मिल सकता है off white भी देखने को मिल सकता है जबकि अगर हम बात करें Persian cats की बहुत सारी variety देखने को हमें मिल सकती है ranging from white to golden, black to smoke gray, silver and many more और बहुत सारे patterns भी देखने को मिल सकते हैं फ्रेंट्स, life spend की बात कीज़े तो दोनों को life spend 12 to 14 years होता है और कुछ में life expectancy से भी ज़ादा देखने को मिली हैं एंगोरा की body इतनी ज़्यादा heavy नहीं होती, slender shaped होती है जबके persians की body ज़रा muscular और round होती है और उनका फर भी round shape में ही आपको देखने में मिल सकता है फ्रेंट्स, genetic diseases की बात की जाए तो एंगोरा और persians की अंदर अपने अपने लिहाज से genetic diseases को represent करने की chances होते है लेकिन health status की बात कीजिए तो persians are much more prone to the diseases than angora cats flat face होने की वज़ए से उनके eye diseases और respiratory issues ज़्यादा हो सकते है उनकी तो tear glands है वो hyper active होते हैं और बहुत ज़्यादा tear excrete out उनमें से हो सकता है जिसके ऐसे काफी ज़्यादा problems देखने में आ सकती है एंगोरा cats को eyes का issues ज़रा कम ही होता है persians के अवाले से फिर भी cataract develop करने के chances इसके अंदर भी होते है दोनों के अंदर kidneys damage होने के बहुत सारे chances होते है पोलिसिस्टिक जो kidneys से उसका issue काफी हो सकते है जिसके ऐसे दोनों की life expectancy कम हो सकती है तभी इन दोनों cats की hydration का बहुत ज़ादा ख्याल रखना चाहिए पैकी face या extremely flat face होने की वज़े से बहुत सारे persian cats का mouth का size है या buckle cavity है वो छोटी हो जाती है और उनको dental और peridental diseases होने के chances एंगोरा के मुकाबले में ज़ादा होते है तभी इनकी oral hygiene का बहुता ख्याल रखना चाहिए इसके लिए दोनों cats summers में अपना जो फर है वो shade करती है तभी गर्मियों में और summers आने वाले मौसम में हमें देखने में मिलता है के hair fall in cats को बहुत ज़ादा होता है तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है दोनों को regular brushing की जरूरत होती है ताके knots ना बन जाए फर में अगर knot बन जाएंगे तो बहुत problem होती है शेफ करवाना पर सकता है और दूसरे problems हो सकती है तभी इनकी maintenance का खास ख्याल रखना चाहिए once a week और twice a week shampoo लाजमी करना चाहिए ताके इनके hairs tangle ना हो इनकी skin का बहुत जादा ख्याल रखना पड़ता है ticks or leases और fleece से इनको बचा के रखना पड़ता है ताके इनका जो hair laws है वो कम से कम हो सके तो friends and media आपको आज एक बहुत बड़ी confusion से निकलने का मौका मिला होगा अब आप identify कर सकते हैं आपकी जो cat है वो persian है या angora है और दोनों ही cats अपनी खासित के लिहास से बहुत जादा अच्छी है और activeness की बात कीजए angora cats आज मर more than active than persian cats वो ज्यादा active होती हैं ज्यादा playful होती है persian cats अतना ज्यादा playful नहीं होती है वो बहुत कम लोगों से interaction करती है और बहुत ही जादा playful cat होती है तो friends अपनी cats का ख्याल रखें अमीद है आपको आज बहुत को सीखने में मिला होगा इसी तरह के समागे आने वाली वीडियोस में भी ऐसी effects लाते रहेंगे please हमारे चनल को subscribe करना मत भूलें आप उन लेटिस वीडियो वक्त में मिलती रहें thank you so much Allah Hafiz